Hello guys, welcome back again. Video में हम देखेंगे राजस्थान के ऐतिहासिक प्रसिद्ध युद्ध। कोई सा भी एग्जाम हो और वहाँ पे युद्ध को लेके क्वेश्चन नहीं आए, ऐसा नहीं होता है। हमेशा काल क्रम को लेके पूछ लेते हैं, अवरोही या फिर आरोही क्रम में पूछ लेते हैं। सुमेलित वाले क्वेश्चंस में ऐतिहासिक प्रसिद्ध युद्ध पूछे जाते हैं। चलिए देखते हैं कौन विजयी रहा, कौन पराजित रहा। आपको एक सार के रूप से मैं यहाँ पे बताने की ट्राई करूँगा। देखिए, तराइन का प्रथम युद्ध हुआ था हरियाणा राज्य में और ग्यारह सौ इक्यानवे वर्ष में पृथ्वीराज चौहान विजयी शासक रहे थे। मोहम्मद गौरी को उन्होंने हरा दिया था और इनके पीछे भी हारने के बाद में जब गौरी भाग रहा था तो इसके पीछे भी गए थे, लेकिन इनके सामंत सरदारों ने इन्होंने रोक लिया था। फिर वापस से इसने इकट्ठा होकर संगठित होकर वापस से आक्रमण किया। द्वितीय युद्ध में हरियाणा में इन्होंने वापस से पृथ्वीराज चौहान को हरा दिया। और पृथ्वीराज रासो में जो आपको देखने को मिलता है, जो किंवदंतियाँ टाइप हैं, तो ये वापस से इन्हें बंदी बना के ले जाते हैं। ठीक है, रणथंभौर का युद्ध सवाई माधोपुर में हुआ और ये आपके चार युद्ध हैं, रणथंभौर, चित्तौड़, सिवाना, जालौर। ये मैंने ट्रिक से भी बताए हुए हैं आपको, अगर डेट याद रखने में दिक्कत हो। ठीक है, तो देखिए रणथंभौर का युद्ध तेरह सौ एक में होता। अलाउद्दीन खिलजी का पहला आक्रमण था राजस्थान में और उस टाइम पे राजा थे रणथंभौर के हम्मीरदेव चौहान। चित्तौड़ का दूसरा युद्ध हुआ, दूसरे में तेरह सौ तीन में हुआ और वहाँ के राजा थे चित्तौड़ के रावल रतन सिंह। और चित्तौड़ में ही आपके जो मलिक मोहम्मद जायसी ने पद्मावत ग्रंथ लिखा है और उसकी के ऊपर लिखा है तेरह सौ तीन में रावल रतन सिंह वहाँ के राजा थे, उनकी पत्नी थी आपके पद्मावती। सिवाना का युद्ध होता है बाड़मेर में तेरह सौ आठ में। अलाउद्दीन खिलजी का तीसरा युद्ध का विजयी क्रम है ये, और यहाँ पे वापस से इन्होंने सातलदेव चौहान को हरा दिया। अब देखिए चित्तौड़गढ़ का नाम इन्होंने रख दिया था खिजराबाद, ठीक है, जालौर का रख दिया था जलालाबाद। सिवाना का युद्ध जीतने के बाद में वो जालौर की तरफ बढ़ते हैं और तेरह सौ ग्यारह में अलाउद्दीन खिलजी ने कान्हड़ देव को हरा दिया और ये, ये भी इनका विजयी विजयी अभियान रहा। फिर हम आते हैं तेरह सौ ग्यारह के बाद में सारंगपुर का युद्ध, ठीक है, गुजरात में। और राणा कुंभा जो स्थापत्य कला हमारे राजस्थान में सर्वाधिक जो आपको किले मिलेंगे स्थापत्य कला, कुंभा ने ग्रंथ भी लिखे थे और संगीत का भी बहुत ज़्यादा शौकीन था। चौदह सौ सैंतीस में उन्होंने गुजरात में महमूद खिलजी को हराया। फिर देखिए राणा सांगा के विजयी अभियान पढ़ेंगे हम चार। खातौली का युद्ध हुआ बूंदी में पंद्रह सौ अठारह में, इन्होंने इब्राहिम लोदी को हरा दिया। बाड़ी के युद्ध में वापस से इब्राहिम लोदी इन पे हमला करने आया धौलपुर वाले स्थान पे, तो ये वापस से युद्ध हुआ और इसमें राणा सांगा ने वापस से इब्राहिम लोदी को हरा दिया। फिर गागरोन का युद्ध होता है पंद्रह सौ उन्नीस में, झालावाड़ में है गागरोन। और गागरोन का दुर्ग आपको ध्यान रखना है कौन सी नदियों के संगम पे है, काली सिंध और आहू नदी के संगम पे है। एक जल दुर्ग है, पूछा जाता है कई बार।
तो और गागरोन के दुर्ग में ही आपके संत पीपा की गुफा है। राणा सांगा ने महमूद खिलजी सेकंड को यहाँ पे हरा दिया। और अब आता है बयाना का युद्ध 1527 में, भरतपुर में राणा सांगा ने बाबर को हरा दिया। तो आपके पाँच विजयी अभियान रहे हैं चार विजयी अभियान किसके? राणा सांगा के। ठीक है, फिर बयाना के युद्ध में हारने के बाद में बाबर ने वापस से संगठित होकर हमला किया और पंद्रह पंद्रह सौ सत्ताईस में ही खानवा के युद्ध में खानवा स्थान पे बाबर विजयी रहा, राणा सांगा को पराजित कर दिया गया और बाद में इनके सामंतों के द्वारा इन्हें जहर दे के मार दिया गया था क्योंकि ये वापस से सेना संगठित कर रहे थे आक्रमण के लिए। तो राणा सांगा बहुत ज़्यादा विजयी थे। आप इनकी अलग से वीडियो में जाके मैं और बताऊँगा किसी दिन। गिरी सुमेल जैतारण का युद्ध पाली में होता है। पंद्रह में शेरशाह सूरी विजय रहते हैं और मालदेव को हरा देते हैं, राव मालदेव जो आपके मारवाड़ के शासक थे। चित्तौड़ का दूसरा युद्ध या दूसरा साका भी बोल सकते हैं इसे चित्तौड़गढ़। और पंद्रह सौ सड़सठ अड़सठ की बात है, अकबर ने हमला किया और राणा उदय सिंह हार जाते हैं। एक्चुअली वो महल को छोड़ के निकल जाते हैं और जैता और कूपा वो संभालते हैं, उनके सेनापति युद्ध करते हैं। अब शुरू होता है अभियान महाराणा प्रताप का। तो हल्दी घाटी का युद्ध हुआ, आपको पता होगा पंद्रह सौ छिहत्तर में, ये तो सभी को पता होता है, जिसे मेवाड़ की थर्मोपोली कहा था किसने, जेम्स टॉड ने। बदायूं इनके साथ में मुगल इतिहासकार आए थे, उन्होंने इसे क्या बोला था, गोगुंदा का युद्ध कहा था। अबुल फजल ने खमनौर का युद्ध कहा था। इस तरह से आपको ध्यान रखना है। अकबर ने मानसिंह को भेजा था और इसी टाइम पर उन्हें सात हजार घुड़सवारी की मनसबदारी प्रदान की गई थी इन्हें महाराणा प्रताप ने। और जब ये वापस से जीत नहीं पाते हैं, अनिर्णायक युद्ध रहता है, तब इनसे वापस से छीन ली जाती है वो मनसबदारी। कुंभलगढ़ का युद्ध राजसमंद में पंद्रह सौ अठहत्तर में हुआ। अकबर ने अपना नया सेनापति शाहबाज खां भेजा और जो विजयी रहा और महाराणा प्रताप इसमें पराजित हो जाते हैं। पराजित तो क्या मतलब अनिर्णायक सही रहता है और वो पहाड़ियों से युद्ध करते रहते हैं, हार नहीं मानते हैं महाराणा प्रताप। और दिवीर का युद्ध होता है राजसमंद में, मेवाड़ का मैराथन भी बोलते हैं, इसे पंद्रह सौ बयासी में होता है। महाराणा प्रताप जीत जाते हैं, पराजित कर देते हैं अकबर को। ठीक है, इनकी छापामार प्रणाली की वजह से ही महाराणा प्रताप बहुत दिन तक गोगुंदा की पहाड़ियों से ये युद्ध करते रहे थे। अब देखिए, मतीरे की राड़ युद्ध हुआ था बीकानेर में सीमा क्षेत्र को लेकर सोलह सौ चौवालीस में। अमर सिंह नागौर विजयी नागौर के विजयी शासक रहे थे। कर्ण सिंह बीकानेर के राजा को हरा दिया था। दौराई का युद्ध अजमेर में हुआ सोलह सौ उनसठ में और ये मुगल शासन को हासिल करने के लिए हुआ, सत्ता के लिए हुआ। औरंगजेब ने अपने भाई दारा शिकोह को हरा दिया। अब देखिए कछवा वंश का जो तीन युद्ध हैं वो चलेंगे, चार युद्ध हैं एक्चुअली। राजमहल का युद्ध टोंक में हुआ सत्रह सौ सैंतालीस में, ईसरी सिंह जीत जाते हैं, अपने भाई माधव सिंह जो मराठा की सेना लेके आए थे इन पे हमला किया था, इनको हरा देते हैं। और इसी राजमहल के युद्ध की विजय के उपलक्ष्य में ही उन्होंने सरगासूली ईसर लाट का निर्माण किया था और बाद में इसी से कूदकर इन्होंने आत्महत्या कर ली थी। भटवाड़ा का युद्ध जयपुर में होता है सत्रह सौ इकसठ में, शत्रुसाल कोटा के थे वो विजयी रहते हैं, माधव सिंह को हरा देते हैं। तुंगा का युद्ध होता है जयपुर में सत्रह सौ सत्तासी में और ये कृष्ण कुमारी एक राजकुमारी थी उनको लेके होता है। और सॉरी तुंगा का युद्ध नहीं है वो, गिंगोली का युद्ध था वो, ठीक है सॉरी। जयपुर में होता है सत्रह सौ सत्तासी में, प्रताप सिंह जयपुर के थे, विजय सिंह जोधपुर के थे और उन्होंने महादजी सिंधिया को हरा दिया था। गिंगोली का युद्ध हुआ था नागौर में और ये जयपुर के और जोधपुर के राजाओं में कृष्ण सिंह एक राजकुमारी थी, कृष्णा कुमारी, उसको लेके होता है 1807 में। जगत सिंह द्वितीय विजयी रहते हैं, मान सिंह राठौड़ हार जाते हैं। अब होते हैं आपके कुशाल सिंह चंपावत के युद्ध जो अठारह सत्तावन की क्रांति से संबंध रखते हैं। जैसे पिथौड़ा का युद्ध हुआ पाली में अठारह सत्तावन में, कुशाल सिंह चंपावत थे आऊ के राजा, हाँ, पाली के राजा, और ये आते हैं अंग्रेजी और जोधपुर सेना मिलके आती है। और मारवाड़, मारवाड़ के थे तख्त सिंह, ओनाड़ सिंह पवार थे सेनापति और एक हीतमल कोट था, इनको मौत के घाट उतार दिया जाता है। उसके बाद में आते हैं चैलावास, जैसे आप काले गोरों का युद्ध कहते हैं, पाली में होता है। कुशाल सिंह चंपावत वापस से विजयी रहते हैं और यहाँ पे आपके मैक मोसन था जो ए जी जी, उसे मार दिया जाता है, उसके सिर को आउवा के किले पर लटका दिया जाता है और जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस जो आया था इनके साथ में वो देख के भाग जाता है। तो ये आपको ध्यान रखना है। चैलावास का युद्ध ये 8 सितंबर अठारह सत्तावन का हुआ था और ये 18 सितंबर अठारह सत्तावन को हुआ था। इसे काले गोरों का युद्ध कहते हैं। पिथौड़ा का युद्ध 8 सितंबर को हुआ था, इसके 10 दिन बाद ही ये युद्ध हुआ था। तो ये युद्ध मैंने आपको कालक्रम के हिसाब से बताए हैं, कुछ घटनाक्रम को याद रख के, संबंध रख के आपको ध्यान रखना है। कई बार एग्जाम में एज it is पूछ लेते हैं। मिलता हूँ नई वीडियो में नई किसी राजस्थान जीके के टॉपिक के साथ। धन्यवाद।